अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ 5 marla का एक बहुत यूनिक घर का layout और एलिवेशन डिज़ाइन शेयर करने जा रही हूँ। इस घर का layout split levels में है, जो इसको आम घरों से बहुत मुनफरिद बनाता है। अगर आप 5 marla पे एक बिल्कुल फ्रेश और out of the box design चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। एलिवेशन डिज़ाइन। सबसे पहले बात करते हैं इस घर के एलिवेशन डिज़ाइन की। इसका डिज़ाइन कंटेम्प्रेरी स्टाइल को फॉलो करते हुए बनाया गया है। घर के राइट साइड पर एक spacious car porch है। car porch 10 फीट वाइड और तकरीबन साढ़े सोलह फीट डीप है। जैसे कि आप देख सकते हैं, car porch के ऊपर का वॉल्यूम थोड़ा सा प्रोजेक्ट किया गया है। इस वॉल्यूम की फिनिशिंग लाल गुटके में की गई है। कंटेम्प्रेरी आर्किटेक्चर रीजनल मटेरियल्स के इस्तेमाल पर बहुत एम्फसाइज करता है। इस स्टाइल को मज़ीद इन्हांस करने के लिए इस वॉल्यूम के सेंटर में एक गोल्ड ओपनिंग दी गई है। इस ओपनिंग का डाया तकरीबन 6 फीट के करीब है। ओपनिंग के गिर्द ब्रिक्स की आर्च है। ऑल्दो इस बड़ी विंडो के पीछे एक bathroom है, लेकिन इसकी प्राइवेसी को मेंटेन करने के लिए जाली के पीछे तकरीबन 6 फीट ऊंची दीवार है। दीवार के ऊपर बाकी जगह पर शीशा लगा हुआ है। कंटेम्प्रेरी आर्किटेक्चर को फॉलो करते हुए इसमें ज्योमेट्रिक जाली का इस्तेमाल किया गया है। वैसे तो ये जाली सीएनसी में भी बनाई जा सकती है, मगर हमने इस घर के लिए टेराकोटा की जाली को प्रपोज किया है। इस ब्रिक वॉल्यूम को बैलेंस करने के लिए बाकी हर जगह सिंपल वाइट स्टको की वॉल की फिनिशिंग की गई है। लेफ्ट साइड का वॉल्यूम बिल्कुल सिंपल रखा गया है। ये वॉल्यूम और इसकी ऊंची विंडोज वर्टिकलिटी को एम्फसाइज करती हैं। इस विंडो के पीछे मौजूद ऑटोमेटिक ब्लाइंड्स डे लाइट को कंट्रोल करने में मदद देते हैं। अब बात करते हैं इस घर के layout की। ये घर 25 बाय 45 फीट के प्लॉट पर डिज़ाइन किया गया है। फ्रंट पे आपको एक spacious car porch नज़र आ रहा है, जिसके साथ 14 बाय 8 फीट का लॉन गिवन है। 5 marla के हिसाब से एक spacious लॉन कंसिडर किया जाता है। अब बढ़ते हैं इस घर के इंटीरियर की तरफ। अगर आप एलिवेशन पर गौर करें तो आपको एंट्रेंस डोर तकरीबन साढ़े ग्यारह फीट ऊंचा नज़र आएगा। इस सिंगल वुडन दरवाजे से हम सिर्फ एक स्टेप लेकर एंट्रेंस lobby में पहुंच जाते हैं। lobby का साइज़ तकरीबन 6 बाय 5 फीट है। जब आप lobby में खड़े होंगे तो आपको राइट साइड पर 6 बाय 4 फीट का powder room मिलेगा, जबकि लेफ्ट साइड पर दो स्टेप्स चढ़कर living room है। living room का साइज़ 13 बाय 16 फीट है। अब आते हैं इस प्रोजेक्ट के इंटरेस्टिंग फीचर की तरफ। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये घर split levels में बनाया गया है, मतलब हमने इस घर को डिफरेंट लेवल्स में डिवाइड किया। फ्रंट का हिस्सा ग्राउंड लेवल पर है, जिसमें car porch, lawn, living room, entrance lobby और powder room शामिल है, जबकि master bedroom और attached bathroom lower ground level पर है। इसको हम बेसमेंट नहीं कह सकते क्योंकि आप समझे रोड लेवल से सिर्फ 4 फीट नीचे है। हाँ, कंस्ट्रक्शन के पर्सपेक्टिव से अगर देखें तो master bedroom में कुछ हद तक रिटेनिंग वॉल इस्तेमाल की जाएगी, जो रीइंफोर्स्ड कंक्रीट से ख़ास तौर पर सिर्फ बेसमेंट के लिए बनती है। खैर, back to living room. Living room से जब आप स्टेयर्स लेकर नीचे जाएंगे तो आपका master bedroom है। यहाँ पर लैंडिंग बड़ी रखी गई है, जो कि एक मिनी lobby का रोल प्ले कर रही है।
नीचे बेडरूम देने से ना सिर्फ नॉइज़ लेवल कंट्रोल हो गया है, बल्कि वो प्राइवेसी भी मिल गई है जो एक छोटे घर में बेडरूम के लिए ऑलमोस्ट देना मुश्किल ही हो जाता है। इस master bedroom का साइज़ सत्रह बाय तेरह फीट है। ये बेडरूम साइज़ यूजुअली दस मरला या केनाल के घरों में दिया जाता है। इस रूम में बेड के साथ वार्डरोब दी गई है जो दीवार के साथ बिल्कुल फ्लश हो जाती है। बेड के सामने मिनी सिटिंग स्पेस भी दी गई है। इसके साथ अटैच्ड bathroom का साइज सात बाय छः फीट है। पीछे सोलह बाय साढ़े छः फीट की गली छोड़ी गई है जो इस बेडरूम और स्टेयर्स के सामने दी गई स्लाइडिंग विंडो से एक्सेस हो जाती है। पीछे दी गई ये गली आराम से हार्डस्केपिंग करके एक खूबसूरत व्यू देने के लिए इस्तेमाल हो सकती है। कमरे की लाइट और ventilation के लिए दस फीट चौड़ी फ्लोर टू सीलिंग विंडो इस गली की तरफ खुलती है। अब हम आते हैं living room से ऊपर अगले फ्लोर की तरफ। आप living room से जब ऊपर आएंगे तो इसी तरह आपको एक spacious लैंडिंग मिलेगी। इस फ्लोर को हम mezzanine फ्लोर भी कह सकते हैं क्योंकि बिल्कुल ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर के दरमियान में master bedroom के एग्जैक्टली ऊपर है। Layout की अगर हम बात करें तो एक तरफ ओपन kitchen है, जबकि दूसरी तरफ up to eight seater dining table आ सकती है। Kitchen और डाइनिंग रूम की दीवारें नीची रखी गई हैं, बल्कि यहाँ पर ग्लास की पैरापेट प्रपोज की गई है। सो एंट्रेंस lobby और living room के साथ एक विजुअल कनेक्शन डेवलप हो गया है। मीन्स कोई kitchen और डाइनिंग एरिया से आराम से living room और एंट्रेंस पर नज़र रख सकता है। डिफरेंट जोन्स को डिफरेंट लेवल्स में डिवाइड करके एक sense of privacy develop हो गई है, मगर पैरापेट वॉल्स के इस्तेमाल से एक विजुअल कनेक्शन भी मेंटेन्ड है। नेक्स्ट लेवल की बात करते हैं। डाइनिंग एरिया से आप ऊपर आएंगे तो फ्रंट पर यानी living room के ऊपर एक बेडरूम है। अगेन स्टेयर्स के सामने एक लैंडिंग दी गई है और इस लैंडिंग पर खड़े होकर अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको डाइनिंग एरिया और living एरिया का कुछ हिस्सा नजर आएगा। फर्स्ट फ्लोर पर मौजूद इस बेडरूम का साइज तेरह बाय साढ़े बारह फीट है। इसके साथ एक वॉक इन क्लोजेट और 10 बाय साढ़े चार फीट का अटैच bathroom दिया गया है। बैक साइड पर इस बेडरूम से 6 फीट ऊपर एक और बेडरूम है। इसका साइज सत्रह बाय साढ़े दस फीट है। ये बेडरूम kitchen के ऊपर है। इस बेडरूम में भी एक मिनी लाउंज एरिया अलग किया गया है। फ्रंट की तरफ वॉक इन क्लोजेट है और साढ़े चार बाय आठ फीट का अटैच bathroom है। इसके दोनों तरफ दीवारों पर विंडोज दी गई हैं जो ना सिर्फ डे लाइट और ventilation प्रोवाइड कर रही हैं, बल्कि इस रूम को एक बहुत लाइवली अपीयरेंस भी देंगी। फर्दर ऊपर जाकर रूफटॉप पर एक चौदह बाय साढ़े बारह फीट का टेरेस है और दूसरी तरफ बैठने के लिए और व्यू एंजॉय करने के लिए साढ़े दस बाय साढ़े दस फीट का एक वुडन डेक प्रपोज किया गया है। उम्मीद है आपको इस घर का layout पसंद आया होगा। अगर आपको इस घर के बारे में मजीद कोई इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है तो कमेंट्स में शेयर करें या हमारी वेबसाइट विजिट करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।